आज हमारे kitchen में बनने जा रहा है हरे प्याज और आलू की सब्ज़ी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक मीडियम Size के आलू को धोकर काट करके ले लिया है और यहाँ मैंने 500 ग्राम हरे प्याज लिए हैं जिसे मैंने धोकर ले लिया है। तीन चार हरी मिर्च लिए है मैंने और अब हम यहाँ प्याज को कट करेंगे। इसके पीछे के पोर्शंस को हम अलग कट करके तैयार करेंगे और आगे पत्ते वाले पोर्शन को अलग कट के तैयार करेंगे, क्योंकि पीछे के पोर्शन को पकने में थोड़ा सा समय लगता है और पत्ते एकदम जल्दी से पक जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने बिल्कुल अलग-अलग दोनों को काट करके ले लिया है। यहाँ मैंने पीछे के मोटे पोर्शंस को थोड़ा मोटा-मोटा सा काट कर ले लिया है और पत्तों को मैंने एक अलग कटोरी में ले लिया है काट करके। यहाँ मैंने थोड़े से मसाले लिए हैं, बिल्कुल कम तेल मसालों में इसे बनाकर तैयार करेंगे। मसालों के लिए आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए। यहाँ मैंने एक Tablespoon Olive oil लिया है और मैंने इसमें डाल दिया है जीरा। जीरा थोड़ा सा पक गया है तो अब हम इसमें डालेंगे अपने आलूओं को। तो यहाँ मैंने बारीक कटे हुए आलू को डाल दिए हैं इसमें और अब हम इसे लगातार चलाते हुए पकाकर तैयार करेंगे जब तक कि हमारे आलू बिल्कुल सिक्सटी परसेंट तक कुक हो जाए। आँच हम यहाँ पे बिल्कुल मीडियम लो ही रखेंगे। मीडियम लो आँच पे हम इसे लगातार चलाते हुए पकाकर तैयार करेंगे। हमें इतना पका लेना है कि आलू बिल्कुल सिक्सटी परसेंट तक कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे लगातार चलाते हुए पका रही हूँ और अब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं तो आलू बिल्कुल पक कर तैयार हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें मैंने हरी मिर्च को तोड़ कर डाल दिया है। तो अब हम इसमें पीछे के मोटे कटे हुए प्याज को डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने मोटे प्याज के टुकड़ों को डाल दिया है और अब हम इसे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि ये जो मोटे पोर्शंस है ये भी थोड़े सॉफ्ट हो जाएं और आलू भी थोड़े से और पक जाएं। तो हम इसे लगातार चलाते हुए और एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। हम यहाँ पर ढक्कन बंद कर देंगे और दो मिनट बाद इसे चेक करेंगे कि ये हमारा कितना पक गया है। आँच हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे और देखिए दो मिनट हो चुके हैं, हमारे प्याज भी थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें प्याज के पत्तों को डाल देंगे। यहाँ पर मैंने प्याज के पत्तों को भी डाल दिया है और अब हम इसे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि प्याज के पत्ते चारों तरफ से अच्छे से आलू में कवर हो जाएं। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक हम यहाँ पे स्वाद अनुसार डालेंगे। नमक डालते समय आप ध्यान रखिए क्योंकि ये पत्ते वाली सब्जी है तो अभी ये क्वांटिटी में ज़्यादा दिख रही है, पर जब ये पकेगी तो बिल्कुल कम हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे अपने सारे सूखे मसाले। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे सूखे मसाले भी डाल दिए हैं और अब हम इसे आपस में चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे।
ये सब्ज़ी पूरी, पराठे किसी के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप इसे लंच बॉक्स में लेकर जाइए, बच्चों के लंच बॉक्स में आप डाल दीजिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही जल्दी बन कर के तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे आपस में चलाते हुए एक दो मिनट के लिए पका रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पत्ता बिल्कुल ही कम हो गया है। एक दो मिनट के लिए मैंने इसे लगातार चलाते हुए पकाया है। तो देखिए कितना कम हो गया है क्वांटिटी इसका। तो अब हम इसे ढक्कन बंद करके एक दो मिनट के लिए छोड़ देंगे और आँच हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे ताकि सारे मसाले और जो प्याज के फ्लेवर्स हैं वो आलू के अंदर चले जाए, जज्ब हो जाए। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट हो चुके हैं, अब मैंने ढक्कन हटा दिया है और अब आप देख सकते हैं कि ये क्वांटिटी में थोड़ी कम हो गई है और हमारा प्याज और आलू की जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल पक गई है। एक आलू को मैं चेक कर रही हूँ, यहाँ पे आलू फुल्ली कुक्ड है। तो हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो अब हम इसे निकालेंगे एक सर्विंग बाउल में या प्लेट पे। ये साग वाले प्याज की सब्ज़ी पूरी पराठे किसी के साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं। मैं इसे खाने वाली हूँ फुलके के साथ। तो आप भी इस प्रकार प्याज की सब्ज़ी, प्याज और आलू की सब्ज़ी बनाइए और खाइए। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।